दोस्तों, गूगल का हम सब यूज़ करते हैं, चाहे गूगल कोई प्रोडक्ट हो जैसे कि YouTube, Gmail या फिर Google Search, हम सभी यूज़ करते हैं और गूगल हमसे हमारा डेटा लेता है और अपने सर्वर पे स्टोर करता है। ये बात सबको पता है, अगर नहीं पता तो आपको ये बात पता चल गई होगी अभी कि गूगल हमारा डेटा लेता है और अपने पास स्टोर करता है। तो सवाल ये आता है कि गूगल हमारा जो डेटा लेके स्टोर करता है वो हमारा डेटा का क्या करता है? कहीं वो बेचता तो नहीं है? क्योंकि अगर बेचता है तो बहुत बुरी बात है। किन्हें बेचता है? अगर बेचता है तो ये भी सवाल आता है। तो आखिर गूगल हमारा डेटा का क्या करता है? आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि गूगल हमारा डेटा किन किन तरीकों से लेता है। सबसे पहला, जब हम गूगल अकाउंट बनाते हैं तो हमसे नाम, हमारा ईमेल एड्रेस वहीं पे क्रिएट होता है, date of birth, male female, ये सब सारी चीज़ें जो है गूगल हमसे लेता है। साथ में मोबाइल फ़ोन नंबर भी लेता है। ये सब बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि हमें एक Gmail अकाउंट यानी गूगल के अकाउंट बनाते समय देना पड़ता है। और आज की डेट में हम सभी एंड्रॉयड को यूज़ करते हैं और एंड्रॉयड गूगल का ही है, ठीक है, गूगल का ही ऑपरेटिंग सिस्टम है एंड्रॉयड। तो इस तरीके से हम अपने फ़ोन में जो भी चीज़ें करते हैं एक तरह से गूगल के उस पर कंट्रोल है, आप ऐसा कह सकते हैं। कंट्रोल का मतलब ये नहीं कि वो चाहे तो कुछ भी कर सकता है, मतलब कि हमारे डेटा का कंट्रोल उसके पास है, वो हमारे डेटा को लेता है। अब किन किन तरीकों से लेता है, एक मैंने बता दिया आपको, बेसिक फॉर्म भरते हैं गूगल अकाउंट भरते समय, एक वो हो गया। इंटरनेट को ब्राउज करते हैं तो हम Google Chrome यूज़ करते हैं, क्रोम में कोई भी वेबसाइट विजिट करते हैं, हम क्या चीज़ें पसंद करते हैं, क्या नहीं करते, हम कहाँ घूम रहे हैं, Google Maps का यूज़ करते हैं, हम YouTube पर वीडियोज़ देखते हैं, किन किन तरीकों का वीडियोज़ देखते हैं, हमें क्या चीज़ें पसंद है, कुकिंग पसंद है, टेक्निकल वीडियोज़ पसंद है, फनी वीडियोज़ पसंद है, हम किस तरह के इंसान हैं, ये हमसे ज़्यादा गूगल आज की डेट में जानता है। क्योंकि हम सारे काम आजकल अपने मोबाइल फ़ोन से करने लगे हैं, चाहे कुछ भी हो। अगर किसी का नींद से आँख खुलता है मोबाइल फ़ोन के साथ ही खुलता है। मैसेज भेजने से लेके ईमेल भेजने तक हर चीज़ का काम हम मोबाइल फ़ोन से ही करते हैं। और मोबाइल फ़ोन का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो है एंड्रॉयड, एंड्रॉयड है गूगल का। तो इस तरीके से हमारा जो काफ़ी सारा डेटा है वो गूगल लेता है। तो अब सवाल ये आता है कि गूगल हमारे डेटा को क्या करता है। तो पहला चीज़, हम जो भी चीज़ें करते हैं इंटरनेट पे, जैसे कि YouTube पे वीडियोस देखना, कहीं हम ट्रैवल कर रहे हैं, Google Maps का यूज़ करते हैं, तो इन सब सर्विसेज को हम यूज़ करते हैं जो कि गूगल की है, ठीक है। तो उनको इम्प्रूव करने के लिए किस तरीके से जो है कि उसको और सर्विस को इम्प्रूव किया जा सके, इन सब चीज़ों के लिए गूगल हमारा डेटा लेता है, उनके लिए भी ये यूज़ करता है। और दूसरा और मेन काम है एड्स दिखाना। आपने ये चीज़ नोटिस ज़रूर किया होगा कि आपको जिस चीज़ में इंटरेस्ट है, फॉर एग्जांपल आप अमेज़न पे शॉपिंग कर रहे हैं, ठीक है, आपने मोबाइल फ़ोन देखा तो आपने ये चीज़ नोटिस किया होगा कि अगर आप किसी और सोशल मीडिया पे जाते हैं तो वहाँ भी आपको उसी मोबाइल फ़ोन, उसी ब्रांड का फ़ोन को आपको दिखाया जाता है। तो गूगल हमें ट्रैक करता है कि हम क्या क्या चीज़ें नेट पे सर्च कर रहे हैं, क्या क्या चीज़ें पसंद है, उसी हिसाब से हमें एड्स दिखाता है। तो उसे कहते हैं इंटरेस्ट बेस्ड एड्स, यानी वैसे एड्स जिसमें हमारा इंटरेस्ट है। ठीक है, ये सब चीज़ें दिखाने के लिए गूगल हमारे डेटा को प्रोसेस करता है। अब सवाल ये आता है कि गूगल हमें एड्स कैसे दिखाता है, कहाँ से आते हैं गूगल के पास इतने सारे एड्स। और अगर आप चाहते हैं खुद भी ऐड क्रिएट करना किसी भी चीज़ का, फॉर एग्जांपल आप यूट्यूबर हैं तो आप YouTube की वीडियो को चाहते हैं प्रमोट करना, या फिर आपके पास वेबसाइट है, आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट कुछ लोगों तक पहुंचे, तब आप भी खुद गूगल के थ्रू अपना वेबसाइट का जो है प्रचार करवा सकते हैं, एड्स दिखवा सकते हैं। इसके लिए गूगल ने अपना एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है कि काफ़ी समय पहले से है, जिसको बोला जाता है गूगल एड्स। पहले इसका नाम गूगल एडवर्ड हुआ करता था, अभी गूगल एड्स के नाम से जाना जाता है। तो उसमें भी काफ़ी सारी कंपनियां अपना पैसा लगाती हैं। और कंपनी पैसा क्यों लगाती हैं, तो देखिए, जिसके पास ज़्यादा डेटा होगा यूज़र का, तो उसे ही पता है कि कौन सा व्यक्ति को किस चीज़ पे इंटरेस्ट है, तो उसी को एड्स मिलेंगे। इसलिए गूगल के पास एड्स आते हैं, गूगल हमसे डेटा लेता है और इन्हीं सब चीज़ों की वजह से हमें एंड्रॉयड में जितने सारे फीचर्स हैं, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर YouTube है या फिर Gmail है, ये सब चीज़ें हमें फ्री में देखने को मिलती हैं। तो कुछ ना कुछ हमें पे करना पड़ता है, दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं मिलता है, इसलिए हमें डेटा लगता है। तो हम अपना पर्सनल डेटा, अपना यूज़र डेटा हम गूगल को देते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, जिसका यूज़ करके गूगल हमें एड्स दिखाता है। और गूगल ने अपने पॉलिसी में क्लियर बता दिया है कि हाँ, आपका जो डेटा है हम अपनी सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए और आपके लिए एड्स दिखाने के हम यूज़ करेंगे। तो अब जो मेन सवाल है कि क्या गूगल में डेटा बेचता है, तो देखिए गूगल ने खुद कहा है कि नहीं, हम सिर्फ डेटा को प्रोसेसिंग करते हैं अपने कस्टमर के फ़ायदे के लिए और एड्स दिखाने के लिए, बाकी डेटा का सेल की बात है तो हम डेटा सेल नहीं करते। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें होती हैं जिस वजह से हमें बहुत सारी सर्विसेज फ्री में देखने को मिलती हैं, जिसे हम यूज़ करते हैं। और आपको पता चल ही गया होगा इतनी देर में कि गूगल हमारा डेटा का क्या करता है, किस तरीके से करता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, तो मेरे दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि गूगल हमारा डेटा का क्या करता है। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो अगर वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और आपका कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए, मैं उसको रिप्लाई जरूर करूंगा। चाहते हैं किसी खास वीडियो देखना वो भी कमेंट कर सकते हैं, मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसे वीडियो लेके आते रहता हूँ। तो दोस्तों मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.